हेलो फ्रेंड्स वेल्गम बेक टू माई चैनल आज की इस वीडियो में बात करेंगे वुमेन बिग बैस लीग 2020 के फाइनल मैच के बारे में जो की मेलबन स्टार्स वुमेन्स वर्सेर्स सिड्नी थंडर्स वुमेन्स है फ्रेंड्स और इस मैच को आप 28 नोवेंबर की दोपहर एक बच के 40 मिनट से देख सकते हैं फ्रेंड्स और यह मैच सिड्नी के नौर्थ सिड्नी ओवल में होने वाला है फ्रेंड्स पिच की बात की जाए तो पिच बैटिंग को सपोर्ट करेगी फर्स इनिंग का एवरेज स्कोर 150 देख सकते हैं वेदर की ब साथ तो स्क्रीन पे प्रेंड्स भाई का वाट्स अप नंबर 100 हो रहा है फ्रेंड्स इनसे वाट्स अप पे आप जॉइन हो सकते हैं यह नंबर आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा फ्रेंड्स और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं पहली पांच मैचस की बात की जाए फ्रेंड्स तो तीन बार उसकी जीत हुई है दो बार हार हुई है वहीं सिड्नी थंडर्स वुमेंज के पिछले पांच मैचस की बात की जाए फ्रेंड्स तो चार बार जीत हुई है एक बार हार हुई है और अगर प्रिवियस येर के फाइव ह हिट मैचेस की बात की जाए फ्रेंट्स तो तीन बार सिडनी थंडर्स वुमेंज की जीत हुई है और दो बार मेलबर्न स्टार्स वुमेंज की जीत हुई है और अगर पॉइंट स्टेबल की बात की जाए फ्रेंट्स तो पॉइंट स्टेबल पे मेलबर्न स्टार्स के साथ है 14 मैचेज खेली है 7 मैचेज में जीत हुई है तो पॉइंट से बल के अंपर अगए है और इस लीग में इन दोनों के बीच एक बार मैच हुआ है फ्रेंट और उस मैच में मैलवन स्टार्स वुमेंज की जीत हुई थी 8 विकेट से तो फ्रेंट अगर मैच विनर की बात की जाए तो दोनों टीम्स को कमपेर करने पे 28 नौवेंबर को होने वाले इस फाइनल मैच में Melbourne Stars Women's के जीतने के चांसे मेरे अनुसार चाहता है आपकी क्या थिंकिंग है Friends इस मैच को लेकर आपके अनुसार कौन से टीम जीत सकती है ये मैच आप अपनी राय मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप इस मैच की फिक्स रिपोर्ट 100% एक्यूरेसी के साथ चाहते हैं तो स्क्रीन पे प्रिंस भाई का वाटसअप नंबर 100 हो रहा है Friends वाटसअप पे आप इनसे जॉइन हो सकते हैं ये नंबर आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा Friends उमीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है Friends तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें साथ ही जादा से जादा लोगों को ये वीडियो सेर करें Friends मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वीडियो को अन तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद